हालो है व्यवर्ण, वेल्कम बेक टो प्रेंस इसी केशन चैनल, प्रेंस आज हम लोग आपर सॉल्व करेंगे, क्लास 10 आल सकताल की बुक से, एक्सराइस 14, हाइट इंडिस्टेंस का कोशन नंबर 31 & 32, I hope आप लोगो ने प्रीवेस आले सभी कोशन सॉल्व कर चुके होंगे, आप नहीं किये हैं, तो हाइट इंडिस्टेंस, क्लास 10 चैनल को प्लेलिस्ट में आकर सभी सॉल्वीशन देख लिजेगा, और चेक्टर की सॉल्वीशन भी आपको आपको अवेलेबल हैं, वो भी आप देख लिजेगा, ओकी गईज, तो यहापर कोशन नंबर 31 & 32 हम लोग सॉल्व करेते हैं, फर्स्ट अपर 31 हम सॉल्व करेंगे, देन हम 32 सॉल्व करेंगे, राइट, सु फॉम दिस कॉशन दिया हुए आपको, फॉम दा टॉप अप अवे वर्टिकल टावर, सु स्टेटमेंट पड़ी हैं, डाग्राम बनाएं सबसे पहले, में इसको यह टावर है, एक वर्टिकल टावर है आपका, ठीक है, इसके टॉप से, from the top of a वर्टिकल टावर, the angle of depression of two cars in the same straight line with the base of tower, means तो यह टावर का base है, फूथ है, इसी पे भी two points है, ठीक है, तो angle of depression of the two cars in the same straight line with the base of tower at an instant are found to be 45 degree and 60 degree, means यहाँ पर जो angle of depression बन रहा है, वो कितना बन रहा है, आपका 45 degree and 60 degree बन रहा है, if the cars are 100 meter apart and are on the same side of the tower, then find the height of tower, so इस question में आपसे यह height पूछी है, टावर की, right, और आपसे बोला है, कि यहाँ से जब हम angle of depression देखते हैं, तो सबसे पहले कितना degree का बन रहा है, 45 degree का बन रहा है, and जो हम देखते हैं, तो कितने degree का बन रहा है यह आपका, यह आपका फिर 60 degree का बन रहा है, right, so guys, अब आपसे क्या बोला है, इस तो car 100 meter apart, means यहाँ पर जो आने से पहले, जो car है, वो यहाँ पर है, ठीक है, यह car है आपकी, यह same side में आ रही है, और कितनी meter के दूजी पर है, 100 meter के दूजी पर है, that means, यहाँ पर जो एंगल बन रहा है, यह कितना है, 45 degree angle of depression बन रहा है, और यहाँ पर 60 degree बन रहा है, और हम देख रहा है कि जो car है, वो 100 meter दूर है, और same direction है हमारी आ रही है, यह height बतानी है, ठीक है, so guys, यह angle 45 degree है, अगर आपका, तो यह 45 degree होगा, यह 60 है, तो यह भी आपका 60 degree होगा, इसका clear है, ठीक है, यह distance आपकी 100 आ गए, इसको आप x मालनी जी, and height को calculate कर लेता है, ठीक है, so यह आपको diagram बना लिया, आपने diagram होगे समझ आ गया, then आप question को बहुत एजी ली कर सकते हैं, so यह question हमारा diagram बन गया, now question को solve करते है, first of all in triangle ABC, in triangle ABC, 1045 degree equals to किसके होगा, perpendicular upon base, that means AB upon BC, and AB की value H, and BC किसके होगा है, x plus 100, okay, so 1045 degree की value क्या होगी है, 1 होगी है, ठीक है, तो H upon x plus 100, it means H equals to X plus 100, equation 1, now by equation 2, हम लोग by diagram 2 देख लेते हैं, in triangle ABB, 1060 degree equals to किसके होगा, perpendicular upon base, that means AB upon BD, so H upon X, now अब इस 1060 degree की value क्या होती है, root 3 होती है, so value put कर दीजे, H upon X, so H equals to X root 3, now, यहां से हमारी H की value होगी, यहां से हमारी H की value होगी, so guys, यहां से हम क्या करेंगे, X की value को find कर लें, तो X equals to क्या हो जाएगा, H upon root 3 हो जाएगा, root 3 upon में चला जाएगा, so हम equation 1 में H की value, X की value put कर देते हैं, put the value of X in equation 1, put कर दीजे, H equals to H upon root 3 plus 100, हमने X की value क्यों put की, क्योंकि हमें H की value चाहिए, right, so हम solve करेंगे इसको, so H minus H upon root 3 equals to 100, इसको हम left side में ले आएगे, now root 3 LCM आजाएगा, LCM ले ले लेते हैं, so जिसके upon में कुछ नहीं होता है, 1 होता है, that means upon में root 3, so root 3 H minus H equals to 100, so we can write H root 3 minus 1 upon root 3 equals to 100, now आगे कैसे solve करेंगे इसकों को, बहुत easy है, अब हमें क्या करना है, H की value find out करनी है, चीक है, हमें क्या करना है, H की value find out करनी है, so H equals to किसके एकोल आजाएगा, 100 root 3 upon root 3 minus 1, यह इसके एकोल आगे, now upon में कभी भी root 3 minus 1, इस type के term हो root 3, root and minus 1, तो इसके हम क्या कर लेंगे, इसके opposite sign से full term को multiply and divide कर देंगे, that means root 3 plus 1 and root 3 plus 1 कर देते हैं, जानते हैं न, मैंने आपको polynomial अले chapter कराया था, so यह A minus B and यह A plus B, तो क्या हो जाएगा, A square minus B square, that means यहाँ पर multiply कर देंगे, 100 root 3, root 3 क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा, and plus यहाँ पर 100 root 3, चीक है, so guys, यह क्या हो जाएगा, A square, that means root 3 का square क्या हो जाएगा, आपका C हो जाएगा, and 1 का square, 1 ही रहता है, now solve कर लेंगे, C 100 plus root C के value क्या हो जाएगा, 1.7C2, 1.7C2 into 100, upon C minus 1, चीक है, C minus 1 कितना होता है, 2 होता है, तो हम इसे solve करेंगे, जब multiply करेंगे, जब C 100 plus, इसको solve कर दीजे, 1.7C.2 upon 2, now add करेंगे, तो क्या जाएगा, आपका, तो हमने add किया, 0.2C7 and C1, 4 upon 2, now solve की जए, divide करेंगे, तो H की value जाएगी, 2 to the 4, 2 to the 6, 2 to the 6, 2 to the 12, 0.26 to the 12, that means H की value आप किया गई, 2, 3, 6.6 meter, so guys, यही आपको calculate करना था, this is the height of the towel, so हमारी height of the towel की value आगे, 236.6 meter, ठीक है, फिलियर है आपको, इस सरी के से हम अपना question solve कर सकते हैं, and कोई भी question आपको दे दिया जाए, इस सेंचर के लेन आप एक्जाम में कभी रिमस्टिक नहीं करेंगे, question को easily solve कर लेंगे, सिर्फ diagram बना आना चाहिए, अगर आपका diagram बने के नहीं, question solve हो चाहिए, right, now question number 32 solve कर लेते हैं, now friends, question number 32 आपको दिया हुआ है, an electrician has to repair an electric fault on a pole of height 4 meter, means एक pole है, कितने meter height का, 4 meter height का, ठीक है, और इसको, electrician को repair करना है, किसी electric fault के कारण, now, he needs to reach a point 1 meter below the top of the pole to undertake the repair work, means उसे कहां पहुँचना है, जो top है pole का, उससे 1 meter नीचे, that means यहां पर उसे पहुँचना है, 1 meter below, यहां पर उसको पहुँचना है, किस लिए, जो आपको pole है, उसके repair work के लिए, what should be the length of the ladder that he should use, means यहां पर चड़ने के लिए, उसे कितनी length की ladder चाहिए, so guys दिया आपकी ladder, ladder आप जानते हैं न, CD जिसको बोलते हैं, so यहां तक जाने के लिए, उसे कितनी meter की length की ladder चाहिए, when inclined at an angle of 60 degree to the horizontal, means horizontal से 60 degree का angle बनाती हो, और कितनी meter की ladder उसको चाहिए, to enable, to reach the required positions, means इस required position पर पहुँचने के लिए, so guys हम इसको माल लेते हैं कि यह x meter की है, and इनको points mention कर देते हैं, a, b, c, and a point d, यह पूरी आपका 4 meter का pole है, and 1 meter नीचे work कर रहा है, तो यह नीचे left, यह बचावो portion कितना हो जाएगा, आपका 3 meter का हो जाएगा, ladder की length आपको बतानी है, so let's suppose, let the length of ladder, equals to x meter, right, and height of pole आपको कितना दिया है, 4 meter दिया है, total height दिया है, लेकिन जहाँ पर इपर वर्क हो रहा है, वहाँ से आपके जो pole के foot की distance है, वो कितनी है, c meter है, so हम इन triangle a, b, c में apply कर लेते हैं, in triangle a, b, c, guys आपको क्या दिया है, perpendicular आपको मालूम है, and hypotenuse आपको मालूम है, तो जहाँ perpendicular hypotenuse होता है, वो पंडित बद्री पर साथ, हर हर बोले, इससे आप निकाल सकते हैं, sonal चान्दी तो, that means, s for sine, c for cos, and t for 10, पढ़ा है न, p perpendicular, b base, h for height, तो perpendicular base किसमें आ रहे हैं आपके, sine के function में, so sine 60 degree apply कर दिजे, c, so bc के value आपको कितनी है, 4 है, and ac के value x आपको calculate करनी है, now sine 60 degree के value क्या होती है, sine 60 degree की, right, right strength, sine 60 degree की value होती है, root 3 upon 2 equals to 4 upon x, so cross multiply कर दिजे, x root 3 equals to 6, that means, x equals to 6 upon root 3, now upon में, जब भी root 3 आजाता है, तो हम क्या करते है, cross multiply कर लेते हैं, same value से, जब रूट 2 आए, जब रूट 3 आए, तो रूट 3 की multiply कर लेंगे, that means, 6 root 3 upon root 3, root 3, 3, so 3 to the 6, it means, x equals to 2 root 3, and root 3 के value क्या use करनी है, 1.7c, multiply कीजे, x equals to, 2 3 is a 6, 7 to the 14, 2 1 is a 2, carry 1 था आपका C, तो 3.46 meter, so this is the height, this is the length of ladder, यही तो आपको calculate करनी थी, 3.46 meter, so आपने यह calculate कर दी, है नो so easy, guys, इस तरीके से, कोई भी कोशन दिया जाए, आप सभी कोशन सॉल्व कर सकते हैं, सभी solution, आपकी height and distance, class 10 के playlist में अविलेबल है, other chapters के भी आपको अविलेबल है, उपर आई टैप पर भी क्लिक करके, आप देख सकते हैं, नीचे description box में भी कुछ links आपके लिए अविलेबल है, जो कि बहुत ज़दा important है, वो सभी देख लीजेगा, एंड चैनल को subscribe कर लिए जिससे other chapter के solutions के notifications आपको मिलते रहें, ओके गाईज, एंड वीडियो को like करके comment चुरू कर दीजेगा, यह सा मुझे समझ आ गया है, ओके, bye bye friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, take care,